बॉलिवूड होया टीवी इंडेस्टी यहां रोज रिष्टों की बंते बिगड़ते समी करड सामने आते हैं कभी कोई किसी से रिष्टों में जुड़ जाता है तो कोई सालों से बने अपने रिष्टे को खतम कर देता है और ऐसे कई सारे केस आपको बॉलिवूड और टीवी इंडिस्ट्री में देखने के लिए मिल जाएंगे और इसी बीचे की एक ख़बर सामने निकल कर आई है कि अपनी जबरदस्त रैपिंग और अपने गजब के अंदास के लिए फैन्स के बीच में खास पहचान मना चुके रैपर रफटार सिंग अपनी पत्नी से रैपर रफटार सिंग अपनी पत्नी कोमल वहरा से hart लेने जा रहें और अपनी शादी के लगभग 6 साल बाद दोनों अपने रिष्टे को खतम करने जा रहे हैं रैपर रफ्तार सिंग और कॉमल बोरा की शादी 2016 में हुई थी और अब दोनों अपने रिष्टे को खतम करने का फैसला कर चुके हैं और डिवोर्स के लिए दोनों ने साल 2020 में ही तलाक की अड़ जी डाली थी लेकिन कोरोना काल के कारण कोर्ट बगरा बंद होने से इनका तलाक नहीं हो सका और आखिरकार अब 2022 में दोनों इस रिष्टे से अलग होने जा रहे हैं रफ्तार पिछले काफी लंबे समय से अपनी पनी से दूरी बनाये हुए हैं और दोनों काफी समय से अलग-अलग रह रहे हैं और हिंदुस्तान टाइम्स की एक रिपोर्ट के अनुसार दोनों के करीबी सूत्र से ये बात सामने निकल कर आई है इसके लावर रफ्तार सिंग और कोमल बोहरा दोनों ने एक दूसरे को सोशल मीडिया पर अनफॉलो कर दिया है इन दोनों ने अपने इस्टा हैंडल से एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया है और अपनी शादी की तस्वीरे भी डिलीट कर दी है आपको बता दे कि रफ्तार और कोमल के रिष्टे के शुरुआ दोस्ती से हुई थी जिसके बाद दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे और लगबग 5 सार रिलेशन्शिप में रहने के बाद 2016 में इन्होंने शादी कर ली आपको बता दे कि कोमल वहरा टीवी अक्टर करण और कुशाल वहरा की बहन हैं और रफ्तार बॉलिवूड इंडिस्टी में रैपिंग की दुनिया में एक बहुत बड़े दिगज हैं तो यह थी रैपर रफ्तार सिंग और कोमल वहरा के बारे में अपडेट आई होप आप ल जरूर से वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मैं मल थो आपसे एक और अमेजिंग वीडियो के साथ